आज पूरे देश को खुशी है कि आज़ादी के साथ दसक बाद देश में एक देश एक संविधान का संकल्प भी पूरा हुआ है कि सर्दार साथ की आत्मा को मेरी यह सबसे बड़ी स्रद्रांजली है कि देश वांचियों को पता नहीं है कि सत्तर साल तक कि बामासा बांबेड करका संविधान कि पूरे देश में लागू नहीं हुआ था संविधान की माला जपने वालों ने संविधान का ऐसा गोर अपमान किया था कारण क्या था जम्मू कश्मीर में आर्टिकल 370 की दिवार आर्टिकल 370 जो देश्क में दिवार मन के खड़ी थी कि संविधान को यहां रोग देती थी कि वहां के लोगों के अधिकारों से उनको वन्चित रखती थी कि वह धारा 370 को हमेशा हमेशा के लिए जमीन में गाड़ दिया गया है पहली बार महां इस विधान सबाद चुनाव में बीना भेद भाव को वोट डाले गए पहली बार जम्मु कश्पीर में मुख मंत्री ने आजहादी के 75 साल के बाद पहली बार भारत के संविधान की शपत ली है यह द्रश्य अपने आप में भारत के संविधान निर्माताओं को अत्यंत संतोष देता होगा उनकी आत्मा को शांती मिलती होगी और यह भी संविधान निर्माताओं के प्रती हमारी नम्रसरद्धान जली है मैं इसे भारत की एकता के लिए एक बहुत बड़ा और बहुत ही मजबूत पड़ाओं मानता हूं जम्मू कश्मीर की देशवक्त जन्ता ने अलगाव और आतं के बर्षो पुरान एजंडे को खारिज कर दिया है उन्होंने भारत के समिधान को भारत के लोकतंत्र को विजयी बनाया है अपने अपने वोड से सतर साल से चल रहे अपपरचार को द्वस्त कर दिया है मैं आज राष्टिय एकता दिवत पर जम्मू कश्मीर के देशवक्त लोगों को भारत के समिधान पर सम्मान करने वाले लोगों को बहुति आधर पुर्वक्त सेल्यूट करता हूं तो वाट्साप, ट्विटर, फेस्बूक, इंस्टा जहां भी आपका अकाउंट है इसे शेर बटन के जारा वहाँ पर शेर करें